हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mahee Creation Fashion World पे। I hope friends आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स। और आज के वीडियो को बनाने के लिए हमें चाहिए कोई भी पुराना बेकार दुपट्टा या फिर आपके पास कोई भी कपड़ा है आप उसका यूज कर सकते हैं, बेडशीट का, साड़ी का, कोई भी कॉटन का कपड़ा आप यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। और ये है मेरे पास एक पुराना दुपट्टा जिसका कलर थोड़ा सा चला गया है फ्रेंड्स। तो आज इससे हम बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही यूजफुल Organizer बना के रेडी करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स पहले कपड़े की कटिंग कर लेते हैं। और हमें आज की वीडियो के लिए सिर्फ एक पुराना दुपट्टा चाहिए है फ्रेंड्स। तो हमें जिस साइज पे Organizer बना के रेडी करना है तो हम उस साइज पे पहले कटिंग कर लेते हैं और एक दुपट्टे से हमारा बहुत ही बड़े साइज पे Organizer बन के रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने 16 इंच की लंबाई रखी है कपड़े की और 12 इंच की चौड़ाई पे मैंने कपड़े को कटिंग कर लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स 16 इंच की लंबाई है और 12 इंच चौड़ाई रखी है। बस इसी प्रकार से हमें कपड़ों को कटिंग कर लेना है। तो हमें इनको थ्री पार्ट पे कट करना है फ्रेंड्स। सेम साइज पे कपड़े मैंने कट कर लिए हैं, ये देखिए। और दो हमको छोटे पार्ट रेडी करना है। तो ये देखिए यहाँ पे ये मैंने 11 इंच पे लंबाई चौड़ाई बराबर है फ्रेंड्स और हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे 11 इंच पे, ये देखिए। तो इस प्रकार से हमें फाइव पार्ट की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड्स। तो तीन पार्ट हमारे बड़े रहेंगे और टू पार्ट हमारे छोटे रहेंगे। तो एक दुपट्टे से हमारा आज का Organizer बन जाएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए कपड़े की कटिंग हो गई है। अब हमें इन्हीं के साइज पे राइस bag को कट कर लेना है friends. Rice bag, plastic bag आपके पास जो भी है आप उसको कट कर लीजिएगा। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बेकार के जो कपड़े होते हैं जिनका यूज नहीं होता है उनसे हम बहुत ही यूजफुल चीज़ बना के रेडी करेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी कटिंग पूरी कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। अब हमें सिलाई लगा के इनको रेडी करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से मैंने कपड़े की कटिंग कर ली है और कुछ कपड़े कम पड़ रहे थे तो उन पे मैंने ज्वाइंट लगा के इनको रेडी कर लिया है फ्रेंड्स। अब ये देखिए इस प्रकार से हमें स्टिच करना है इनको। तो पहले राइस bag रखना है फ्रेंड्स और फिर ये देखिए ये मैंने सेम साइज पे दो कपड़े कट करे हैं दुपट्टे के। तो अब इन पे चारों तरफ से हम सिलाई लगा लेंगे और थोड़ी सी जगह को छोड़ देंगे फ्रेंड्स, जिससे कि हम इसे पलट के रेडी कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स चारों तरफ से पहले सिलाई लगा लेते हैं और फिर इसे हम पलट के रेडी करेंगे। सेम इसी तरीके से फ्रेंड्स सारे पार्ट स्टिच करके हमको रेडी कर लेना है।
और बहुत ही आसान तरीके से आज हम कपड़े रखने के लिए storage box बना के रेडी करेंगे फ्रेंड्स। और इस प्रकार के बहुत सारे storage box बना के आप रेडी कर लीजिएगा, जिससे कि आपको कपड़े रखने में बहुत ही आसानी होगी। और आप इस प्रकार के storage box बना के अपनी अलमारी को भी organize कर सकते हैं फ्रेंड्स, जिससे कि आपकी अलमारी बहुत ही अच्छे से व्यवस्थित रहेगी और बहुत ही सुंदर दिखेगी। चारों तरफ से सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए कोनों को हम चारों कोनों को अच्छी तरीके से निकाल लेंगे और जो खुला हुआ पार्ट है हमारा उस पर भी हम सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स। बस इसी तरीके से हमें सारे पार्ट बना के रेडी कर लेना है फ्रेंड्स। ये देखिए इसी प्रकार से छोटे वाले पार्ट भी बना के रेडी कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स मैंने सारे पार्ट बना के रेडी कर लिया है। अब इन पे हमें प्रेस कर लेना है अच्छी तरीके से, जिससे कि इनकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी फ्रेंड्स। और ये देखिए हमारे सारे पार्ट बन के कंप्लीट हैं। चलिए फ्रेंड्स अब इनकी स्टिचिंग देख लेते हैं कि किस प्रकार से हमें इन्हें ज्वाइंट करना है। और बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, कोई भी इसे बहुत ही आसान तरीके से बना के रेडी कर सकता है और बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी होगा फ्रेंड्स। और बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही जो बचे कुछ सामान होते हैं हमारे घर पे, जो बेकार सामान होते हैं, उनसे आप बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स बस इस प्रकार से इनको ज्वाइंट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये दो पार्ट हमने ज्वाइंट कर लिए हैं। अब इसी तरीके से ये थर्ड वाला पार्ट भी हमें ज्वाइंट कर लेना है। तो सिलाई लगा लेंगे फ्रेंड्स और आप सिंपल सिलाई मशीन से इसे बना के रेडी कर सकते हैं। बस फ्रेंड्स इसी प्रकार से हमें सारे पार्ट ज्वाइंट कर देना है और जब आप बनाने लगेंगे ना तो आपसे बहुत ही आसान तरीके से ये बन के रेडी हो जाएगा। अब ये देखिए फ्रेंड्स ये जो छोटे वाले पार्ट है ना उन्हें इस प्रकार से साइड पे हमें सिलाई लगा के रेडी करना है दोनों पार्ट को। तो चलिए फ्रेंड्स मैं सिलाई लगा लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको कि ये किस प्रकार से बन के रेडी हुआ है। और हम सभी लोगों के पास फ्रेंड्स इतने प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर दुपट्टे होते हैं कि हमें समझ पे नहीं आता है कि उनसे हमें क्या बना के रेडी करना है। तो आप इस प्रकार का ऑर्गेनाइज़र बना के रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स और अपने जो कपड़े होते हैं उनको बहुत ही अच्छी तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं, तो बेकार चीज़ों का भी यूज हो जाएगा और बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी बन के रेडी हो जाती हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए ये छोटे वाले जो पार्ट थे हमारे वो भी स्टिच हो गए हैं। बस अब ये देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से ये कोनों को भी हमें पकड़ के स्टिच कर लेना है और बहुत ही प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से पकड़ के चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे हम।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं सिलाई लगा लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको कि इसका फाइनल लुक किस प्रकार से आया है। और बहुत ही सिंपल तरीके से बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स, और बहुत ही अच्छा बन के रेडी हुआ है। ना ही तो हमें कोई कार्डबोर्ड की ज़रूरत है और ना ही तो हमें कोई चेन लगाने की ज़रूरत है फ्रेंड्स। और बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही प्यारा सा हमारा ये ऑर्गेनाइज़र, कपड़े रखने का बास्केट ऑर्गेनाइज़र आप बहुत ही आसान तरीके से बना के रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, अब इसे पलट के रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स, और दोनों तरी तरफ से ये बहुत ही फिनिशिंग के साथ रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा और बहुत ही बड़े साइज पे बन के रेडी हुआ है। आप इसे ऐसे भी यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत बड़े साइज पे ये रेडी हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर से दो इंच पे निशान लगाएंगे और इस प्रकार से इसे पलट लेंगे फ्रेंड्स, जिससे कि इसका लुक और भी अच्छा आने लगेगा। और कपड़े जो स्टोर करेंगे हम तो बहुत अच्छे से इस पे स्टोर हो जाएंगे। और बहुत बड़े साइज पे बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, इस प्रकार से पलटने के बाद हमें चारों तरफ से सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले सिलाई लगा लेते हैं। तो हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। और अब इसी दुपट्टे की ये जो लेस बची हुई थी तो मैं इसका भी यूज कर लेती हूँ फ्रेंड्स। तो ऊपर की तरफ हमें किनारे किनारे पे ये लेस हम लगा देंगे, या आपके पास कोई भी साड़ी की पुरानी लेस होगी आप उसका भी यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मेरे पास ये लेस थी तो मैंने सोचा चलो इसका भी यूज कर लेते हैं हम। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चारों तरफ से मैंने लगा के रेडी कर लिया है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें एक लंबी पट्टी लेना है और एक राइस बैग लेना है उसी के साइज का। तो इस प्रकार से हम सिलाई लगा के एक पट्टी बना के रेडी कर लेंगे लंबी, तो जिससे कि हम hendal लगा के रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स, जिससे कि हमें इस ऑर्गेनाइज़र को यदि उठाना है तो उठाने में आसानी होगी। तो ये देखिए पट्टियाँ कट हो गई है और मैंने फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल तरीके से इनको लगा के रेडी कर लिया है। और ये चारों जो कोने हैं ना ऊपर की तरफ, वहाँ पे मैंने सुई धागे की हेल्प से थोड़ा-थोड़ा सिलाई भी किया है, जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से लुक के साथ रेडी हुआ है। अब आप इस पर जो भी स्टोर करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो कर सकते हैं। बच्चों के खिलौने, आपकी साड़ी, कोई भी पुराने कपड़े आप इस पे स्टोर कर सकते हैं, साड़ी स्टोर कर सकते हैं। आपके जो डेली के कपड़े होते हैं फ्रेंड्स तो आप उनको भी इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। और बहुत ही प्यारा सा हमारा ये storage box बनके बहुत ही रेडी हुआ है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप अलमारी पे रख दीजिए, इस पे कपड़े रख के, तो अलमारी भी हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से organize रहेगी और इस पे भी बहुत सारे कपड़े आ जाएंगे। और आप ऊपर की तरफ भी बहुत सारी साड़ियाँ टांग सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस प्रकार की यदि आप दो तीन bag बना के रेडी कर लेंगे तो आपके बहुत सारे कपड़े स्टोर अच्छे से हो जाएंगे फ्रेंड्स।
तो आप लोग फ्रेंड्स इस पर अपने हिसाब से चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा और बहुत ही प्यारा सा हमारा ये storage box आज बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। और आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी है और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे देखना है फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बहुत ही प्यारा सा हमारा ये storage box रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं इसी तरीके के और भी अच्छे अच्छे और प्यारे प्यारे वीडियोस के साथ। Thank you for watching my channel. Video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें friends. Thank you for watching my channel.